तो आज हम लोग फिसे एक बार एक नया लेसन सुरू करने जा रहें लेसन 6.2 ठीक है जिसका नाम है आवर ट्री ठीक है तो आज हम लोग इसे रीट करेंगे शिरिफ रीट करना है ठीक है लेकिन उससे पहले हम लोग वर्ड मिनिंग को समझेंगे इसके बाद वर्ड मिनिंग आपको आज अपने क्लास वर कोपी में लिखके मुझे बेजना होगा ठीक है आपका एक्जाम के लिए लेसन 6.2 तक मैंने बताया था इसके लिए इसे हम लोग पूरा कर लेंगे इसके लिए आपको जल्द से हो सके तो लिखकर मुझे वर्ड मिनिंग लिखकर बेजना होगा ठीक है तो चलिए लेसन को पढ़ने से पहले हम लोग वर्ड मिनिंग को समझ लेते हैं as you can see on your mobile screen देखिया आप मोबाल स्क्रीन पर देख पा रहें यहां पर वोर्ड मिनिंग है ठीक है इसको हम लोग पहले पर रहेंगे वान बैवान तो मैं जहां जहां पर हूं पहला दूसरा तीसरा हुए से वहां पर अपनी नजर बनाए रखेंगे ओके नाओ लूग अपनी नजर ब गो डान मिन्स गिर ना फॉल गिर जना daí नेस्ट प्लक। प्लक मिन्स किरिमोर और रिमुव और संब्क तोर ना नेक पर्च पर्च मिन्स पुसीट जाने की बच्त परुख तो सीत अन्च यान बच्ची बच इन्दी मन पाले बच्छ इन्दी में पौलेक्त इसके बाद caterpillar, caterpillar इसे परेंगे, last one is caterpillar, caterpillar means a small insect having width a lot of legs, तो एक छोटा सा की रहा, जिसका बहुत सारा legs होता है, बहुत सारे पेर होते हैं, ठीक है, ये caterpillar एक ऐसा की रहा है, जिससे वो कीरे से बात में वो तितिली में बदल जाता है, ओके, Now, अभी हम लोग इस lesson को read करेंगे, आपको word meaning लिख के भेजना होगा, ठीक है, साथ मैं आपको इस lesson को अपने घर पे read करना होगा, तो चलिए शुरू करते हैं, आज बस read करेंगे, तो मैं जहाँ-जहाँ read करो आपको देखना होगा, ओके, अच्छे से देखेंगे ध्यान से, आपको आपको अबाएिग मक्या। वे सक सकसिते होका, जहाँवान क की ए्यान से। आपको इसने होगा, रवालकिछ आपको टॉको हाँपू लिखकवेश में, आपको अजहाँजार का दूम की बना का बना temu का यालती खंब दूंओ में शूफिका, जहाँएमा का बंदे ज and spider's webs, caterpillar's with tiny legs, rich green leaves, life aplenty, okay, life aplenty. Then go to the next page, page number 68, the tree has fruit, some big, some small, let us pluck them but do not fall, cross, perch, squirrels run and see the monkeys having fun, strong branches with pretty swings, our beautiful tree has so many things, written by Pranab and Samita Chakravarati and read the lesson. So, this is how I read this, just as I have read it, if you will ask your mother-in-law or brother-in-law or brother-in-law, then you will see the video again, and then you will see the video again. So, today you will see the word meaning, and you will see it in class for copy and send me, okay. So, today is nice. So, thank you all. Write the given word meaning and read the lesson at your home and take care. which is kind of a good example. So, take care. Take care. All right.